Welcome everyone, welcome to JR'S Mantra, I am Rajneesh. आज हम लोग TOS का यानी थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर का बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला Revision करने जा रहे हैं, देखने जा रहे हैं। और आज के इस लेक्चर में पाँच या सात मिनट में हम इसका Revision करवा देंगे। स्लोप और डिफ्लेक्शन लिख देंगे, आप इसको लिख लीजिएगा एक नोट्स कॉपी में, प्रिपरेशन के फॉर्मेट में कर लीजिएगा। और 2020 का यानी 2020 में पूछा गया एक क्वेश्चन है Fixed Beam पे, क्वेश्चन नंबर 11, उसका हम यहाँ पे करेक्ट सॉल्यूशन देंगे। जो भी बुक है, जितना भी बुक हम देखें, सब जगह गलत सॉल्यूशन दिया हुआ है, गलत तरीके से बनाया हुआ है, आंसर गलत लाया हुआ है, ठीक है। तो उसका हम यहाँ पे करेक्ट सॉल्यूशन देंगे। देखो, सबसे पहले फॉर्मूला Revision कर लेते हैं। जब एक कैंटिलीवर बीम होगा जिसका स्पैन लेंथ एल है, अगर उसके आ, मतलब एंड पे एक पॉइंट लोड लगेगा पी, पॉइंट लोड लगेगा पी, तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन क्या हो जाएगा सर, अच्छे से याद रख, याद करना। यहाँ पे बाईमैक्स का यानी डिफ्लेक्शन का जो वैल्यू होगा, बाई बाईमैक्स का वैल्यू होगा वो P L cube by three E I होगा, P L cube by three E I होगा। और यहाँ पे जो थीटा आएगा वो आ जाएगा sir P L square, P L square by two E I होगा, ठीक है। ये ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं। यहाँ पे जो स्लोप बनेगा वो होगा थीटा यानी P L square by two E I, और बाई मैक्स होगा वो P L cube by three E I होगा। अगर पी के जगह कहीं पे डब्ल्यू लिख देता है, अगर मान लो पी नहीं लिखे डब्ल्यू लिखेगा तो डब्ल्यू एल का पावर थ्री कर दोगे, तो हम डब्ल्यू एक्चुअली रिप्रेजेंट करेंगे, कहीं पे पी रिप्रेजेंट करेंगे। ये पी है वो पॉइंट लोड को बता रहा है। अगर वही लोड यूडीएल होगा कैंटिलीवर में जिसका स्पैन लेंथ एल है, तो यहाँ पे बाईमैक्स जो होगा यानी एंड पे बाईमैक्स का वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा सर, डब्ल्यू एल का power four by eight E I, ठीक है। और यहाँ पे जो थीटा का वैल्यू आएगा वो आएगा डब्ल्यू एल का power three by six E I. ये सब याद रखना, एक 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 टर्म को आपको याद रखना है, ठीक है। आ, हर एक फॉर्मूला आपके आ, मतलब Revision में होना चाहिए, आप इसको इग्नोर मत करना। एसएससी जेई जो भी कंपिटिटिव एग्जाम दोगे सबके लिए ये फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी हम एक लिस्ट बनवा चुके हैं, फिर से हम यहाँ पे करवा रहे हैं आपका Revision, ठीक है। अब इसके बाद देखना बाबू, ये दो चीज समझ में आ गया, P L cube by three E I और P L square by six E I, W L का power four by eight E I और डब्ल्यू एल का power three by six E I, ठीक है। एक चीज हमेशा याद रखना कि थीटा जो बनेगा डिफ्लेक्शन में एल का पावर एक कम होगा, जहां पे यूडीएल रहेगा वहां पे एल का पावर फोर होगा, जहां पे पॉइंट लोड रहेगा वहां पे एल का पावर थ्री रहेगा, ठीक है। ये छोटा छोटा चीज है जो आपको याद रखने में हेल्प करेगा, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग यहां पे देखते हैं सिंपली सपोर्टेड के केस में। इस केस में क्या होगा, सिंपली सपोर्टेड के केस में क्या होगा, अच्छे से समझना। यहां पे जो डिफ्लेक्शन बाई मैक्स होगा, बाई मैक्स का वैल्यू ऑलरेडी आपको हम बता चुके हैं, ये होगा कितना, डब्ल्यू एल, ये देखो यू डी एल है तो कितना हो जाएगा, डब्ल्यू एल का power three by forty eight E I, ठीक है, forty eight, forty eight E I हो जाएगा। और यहाँ पे जो थीटा का वैल्यू होगा, थीटा का वैल्यू कितना होगा, तो याद रखना डब्ल्यू एल का स्क्वायर होगा या पी एल का स्क्वायर होगा, का स्क्वायर बाई सिक्सटीन ई आई होगा, सिक्सटीन ई आई होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको आ गया मैक्सिमम डिफ्लेक्शन और स्लोप का वैल्यू। जब हम लोग सिंपली सपोर्टेड बीम रहेगा जिसके ऊपर यूडीएल है, तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन होगा, जो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन बाईमैक्स होगा, बाईमैक्स का वैल्यू हो जाएगा, याद रखना कि five by three eighty four, three eighty four into W L का power four by E I हो जाएगा, ठीक है। और इस केस में थीटा का जो वैल्यू है लिख देते हैं, यहाँ पे हम लिख देते हैं, शायद नीचे नहीं दिखेगा इसलिए यहाँ पे लिखते हैं, थीटा का वैल्यू है वो एल का पावर थ्री हो जाएगा, जब यूडीएल रहता है तो एल का पावर थ्री हो जाता है, डब्ल्यू एल का power three, four three three two, याद रखना डब्ल्यू एल का power three by twenty four E I, twenty four E I, theta का वैल्यू, थीटा वन और theta two, theta A theta B दोनों बराबर होगा, ठीक है। तो यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। जब हम लोग Fixed Beam की तरफ मूव करते हैं तो Fixed Beam में याद रखना कि जो डिफ्लेक्शन होगा वो क्या होगा, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होगा वो सेंटर पे होगा, ठीक है। यहाँ पे बाईमैक्स मिलेगा आपको, क्या मिलेगा सर, बाईमैक्स मिलेगा। और यहाँ पे जो वैल्यू मिलेगा बीच में जहाँ पे पॉइंट लोड लग रहा है, अगर L by two L by two है तो यहाँ पे आपको बाईमैक्स मिलेगा। थीटा यहाँ पे जीरो होगा, यहाँ पे भी थीटा जीरो होगा और यहाँ पे भी थीटा जीरो होगा, यहाँ पे भी थीटा जीरो होगा और यहाँ पे भी थीटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये बाईमैक्स का वैल्यू जो होगा वो इसका पांच गुना कम होता है, इसमें डिफ्लेक्शन फाइव टाइम्स ज्यादा होता है, इसमें फाइव टाइम्स कम होता है। तो डब्ल्यू एल का पावर फोर, डब्ल्यू एल का power four by three eighty four E I होगा, थ्री एट्टी फोर ई आई होगा। और यहाँ जो सिंपली सपोर्टेड पॉइंट लोड है इसका क्या होता है, चार गुना ज्यादा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा बाईमैक्स का जो वैल्यू होगा, मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगा डब्ल्यू, या डब्ल्यू लिखें तो हाँ, डब्ल्यू एल का power three by one ninety two E I, ठीक है, one ninety two E I. Forty eight को चार से मल्टीप्लाई करो कितना आता है, फोर्टी एट इंटू फोर, आठ, फोर जा थर्टी टू, थ्री और वन नाइन्टी टू, ठीक है, वन नाइन्टी टू ई आई होगा। यहाँ से चार गुना कम डिफ्लेक्शन होता है, यहाँ से पांच गुना कम डिफ्लेक्शन होता है। ऑलरेडी हम लोग ये सब पढ़ चुके हैं, जान चुके हैं। तो ये यहाँ से आपको बाईमैक्स का वैल्यू मिल जाएगा, डब्ल्यू एल का power three by one ninety two और डब्ल्यू एल का power four by three eighty four deflection होगा Fixed Beam में। अब एक हम लोग क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो आपका प्रीवियस ईयर में 2020 में 2020 में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 11 है, जो भी जहां भी आप देखे हो उसका सॉल्यूशन वो करेक्ट नहीं है, करेक्ट सॉल्यूशन यहाँ पे हम बता रहे हैं। पॉज करके नोट करो और एक एक डेटा को आप याद रखना, ठीक है। हो सके तो एक सेपरेट पेज में लिखकर दीवार पे चिपका लो, कहीं पे इरेज करके आगे बता रहे हैं।
देखो अब यहाँ पे हम लोग मोमेंट निकाल रहे हैं, मोमेंट वाला भी थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। यहाँ पे फिक्स्ड मोमेंट होगा वो एम ए होगा, ठीक है। यहाँ पे भी जो फिक्स्ड मोमेंट होगा वो एम बी होगा। एम ए मोमेंट यहाँ पे आ रहा है बाबू, यहाँ पे एम बी मोमेंट आ रहा है, ठीक है। अगर इसका सपोर्ट मोमेंट का डायग्राम बनाए तो हम लोग को सपोर्ट मोमेंट का डायग्राम कुछ ऐसा मिलेगा, रेक्टेंगुलर मिलेगा। यहाँ पे आएगा एम बी और यहाँ पे आएगा एम ए, और ये कैसा होगा, निगेटिव। और एम ए और एम बी का वैल्यू है वो कितना होने जा रहा है, तो sir W L square by twelve होगा, और ये भी एम ए का वैल्यू भी W L square by twelve होगा, फिक्स्ड एंड मोमेंट। और अगर यू डी एल है, अगर यू डी एल का सिंपली सपोर्टेड मोमेंट हम लोग देखें तो सिंपली सपोर्टेड मोमेंट होगा वो कुछ ऐसा होगा, और यहाँ पे बीचों बीच में आएगा W L square by eight, W L square by eight होगा और ये पॉजिटिव होगा। चलो यहाँ तक समझ में आ गया। सर ये मोमेंट कितना होगा, इसको हम बोल रहे हैं यहाँ पे मोमेंट सपोर्ट ए के पास मोमेंट होगा एम ए और सपोर्ट बी के पास मोमेंट होगा एम बी, ठीक है बाबू, यहाँ तक समझ में आ गया। देखो बीचों बीच में है तो इसका जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम होगा एम ए और एम बी का, ये भी कुछ ऐसा होगा, ठीक है। और ये जो मोमेंट होगा ये पी एल बाई एट होगा एम बी और यहाँ पे एम ए, तो ये जो मोमेंट होगा एम बी ये कितना हो जाएगा sir, P L by eight, ठीक है। और यहाँ पे जो बेंडिंग मोमेंट होगा ये निगेटिव होगा, पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट होगा वो बीचों बीच में आएगा, यहाँ पे पॉइंट लोड ट्रायंगुलर शेप में होगा, लीनियर शेप में होगा, और यहाँ पे आएगा पी एल बाई फोर, ये पॉजिटिव होगा ये निगेटिव होगा। ये याद रखना, ये किसके कारण, पॉइंट लोड के कारण जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम स्पैन पे बनेगा उसकी बात कर रहे हैं। और फिक्स्ड मोमेंट होगा एम ए और एम बी दोनों का वैल्यू होगा एम ए और एम बी होगा, ये पी एल बाई एट होगा, पी एल बाई एट हो जाएगा और ये पी एल बाई फोर होगा, ठीक है। अब इसके लिए देख लेते हैं, यहाँ पे जो बेंडिंग मोमेंट बनेगा इसको बोल रहे एम ए, और यहाँ पे जो बेंडिंग मोमेंट बनेगा, बनेगा यहाँ पे बोल रहे एम बी, एम ए और एम बी आ गया है। अब देखो एम ए का वैल्यू क्या होगा और एम बी का वैल्यू क्या होगा। अगर इसका बेंडिंग मोमेंट हम लोग डायग्राम देखते हैं तो यहाँ पे जो बेंडिंग मोमेंट आएगा वो ज्यादा आएगा, यहाँ पे जो बेंडिंग मोमेंट आएगा वो कम आएगा, ठीक है। दोनों तरफ इस तरह से बेंडिंग मोमेंट बनने जा रहा है। यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट होगा बाबू, इसको बोल रहे एम ए, और यहाँ पे जो बेंडिंग मोमेंट होगा इसको बोल रहे हैं एम बी, ठीक है। एम ए का वैल्यू बता दीजिए सर, एम ए का वैल्यू बता दीजिए और एम बी का वैल्यू बता दीजिए, तो ये हो जाएगा पी पी और इधर का साइड है वो बी है, तो P B square A by L square हो जाएगा, और एम बी का वैल्यू होगा, एम बी का वैल्यू होगा ए स्क्वायर, यानी P A square B by L square हो जाएगा बेंडिंग मोमेंट आएगा, बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू, ठीक है। तो किसका वैल्यू ज्यादा होगा, एम ए का। बी कौन, बी ज्यादा है कि ए ज्यादा है, सर बी ज्यादा है, तो बी का स्क्वायर, ठीक है। तो एम बी निकालना है, एम बी निकालना है, सॉरी एम बी निकालना है तो ए का स्क्वायर होगा, एम ए निकालना है तो बी का स्क्वायर होगा, P B square A by L. या याद रखना ये सब ऑलरेडी हम पढ़ा चुके हैं।
तो बेंडिंग मोमेंट निकालने का ये रेडीमेड फॉर्मूला है जो आपको आना चाहिए। सर इसका सिंपली सपोर्टेड जो बेंडिंग मोमेंट होगा वो कैसा होगा? तो ये एक ट्रायंगल होगा और ये P A B by L होगा। ये ट्रायंगुलर होगा, पॉजिटिव होगा, ये निगेटिव होगा और यहाँ पे मोमेंट आएगा, ये P गुने ए गुने बी बाई एल आएगा। ठीक है, तो आप इसको पॉज करके नोट कर लो, पॉज करके नोट कर लो, इरेज करके अब क्वेश्चन है वो करवा देते हैं। ठीक है, पॉज करके नोट कर लो, एक चार्ट बना लो, टेबल बना लो, जो मैंने वो कर लो। तो देखो ये एक क्वेश्चन हम सॉल्व करने जा रहे हैं, ये 2020 का क्वेश्चन नंबर 11 है। ये क्वेश्चन आपके सेमेस्टर के एग्जाम में पूछा जा चुका है। देखो और जो जहां पे भी इसका सॉल्यूशन बना हुआ है, जिस भी बुक से आप पढ़ रहे हो वहां पे सॉल्यूशन है वो रॉन्ग है। तो इसका करेक्ट सॉल्यूशन क्या है आप यहाँ पे देख लेना। देखो क्वेश्चन क्या है बाबू कि एक a beam of 8 metre long, एक बीम है जो 8 मीटर लॉन्ग है, is fixed at its end. 8 metre long एक बीम है जो फिक्स्ड है दोनों एंड पे, ठीक है, ये फिक्स्ड है। और इसकी लंबाई कितनी है सर? सर लंबाई है वो 8 मीटर है। कितना लंबाई है? 8 मीटर। अब देखना यहाँ पे और कुछ डेटा दिया हुआ है, आ, दिया हुआ है it carries a UDL of, it carries a UDL of four five double zero यानी 4.5 किलो न्यूटन। यहाँ पे न्यूटन पर मीटर के फॉर्मेट में दिया हुआ, आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं किलो न्यूटन में, या जैसे लिखा है एट एज it is लिख देते हैं। इसके ऊपर यूडीएल लग रहा है, कितना है तो four five double zero newton per metre, ये यूडीएल का यहाँ पे दिया हुआ है ओवर the whole span, पूरे स्पैन पे। Find the maximum bending moment, यही जो बोल रहा है ना find the maximum bending moment, ये हम लोग को निकालना है कि बेंडिंग मोमेंट होगा वो मैक्सिमम क्या होगा, ठीक है। एंड डिफ्लेक्शन, और इसका डिफ्लेक्शन भी निकालना है, ठीक है। Take E equal to two hundred kilo newton per metre square और आई एक्स एक्स है वो five into ten to the power seven M M का पावर फोर। ई का वैल्यू यानी 200 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर दिया हुआ है और आई का वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है। देखो अच्छे से समझना इस चीज को जो हम बताने जा रहे हैं। अभी आपने डिफ्लेक्शन देखा है, स्लोप देखा है, फिक्स्ड मोमेंट क्या होता है ये देख चुका है। इसका आप अच्छे से एक चार्ट बना लेना और याद रखना, ठीक है। अब आते हैं, देखो अगर यहाँ पे हम बा, बात करें फिक्स्ड मोमेंट का, तो बाबू यहाँ पे मोमेंट होगा एम। अगर इस पोर्शन को ए और इस पोर्शन यानी एंड को ए और बी बोलते हैं, तो यहाँ पे आपको मोमेंट एम ए निकलेगा और यहाँ पे एक मोमेंट निकलेगा एम बी। एम ए और एम बी मोमेंट आएगा, ठीक है। कैसा मोमेंट है तो फिक्स्ड एंड मोमेंट, ये एंड के द्वारा लगने वाला मोमेंट है। और ये कैसा मोमेंट होगा सर, हॉगिंग होगा या सैगिंग होगा? तो सर ये एक निगेटिव मोमेंट होगा और ये निगेटिव मोमेंट कहने का मतलब है यहाँ पे हॉगिंग मोमेंट मिलेगा, ठीक है, ए बी के ऊपर। यूडीएल के कारण यहाँ पे जो मोमेंट आएगा वो पैराबोलिक आएगा। कैसा मोमेंट आएगा सर? पैराबोलिक आएगा, ठीक है, इतना हम लोग को पता है। ये जो मोमेंट एम ए और एम बी होगा इसका भी वैल्यू हम लोग देख लेते हैं, एम ए और एम बी का भी वैल्यू देख लेते हैं। और यहाँ पे जो मैक्सिमम मोमेंट आएगा वो आ जाएगा डब्लू L square by eight, W L square by eight आएगा maximum positive bending moment. Free जब यहाँ पे सिंपली सपोर्ट मानेंगे तो यूडीएल के कारण W L square by eight आएगा और ये फिक्स्ड मोमेंट आएगा। देखना यहाँ पे जो वैल्यू है वो हम लोग लिखते जाते हैं, तो fixed end moment M A और एम बी है, इसका वैल्यू होगा W L square by twelve. तो सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशन स्टार्ट करने से पहले आप लोग लिख लेना, एल है वो 8 मीटर है, डब्ल्यू का जो वैल्यू है वो है 4.5 किलो न्यूटन पर मीटर दिया हुआ है ओवर द इंटायर स्पैन, और कुछ दिया हुआ है, ई का वैल्यू दिया हुआ है, ई का वैल्यू है 200, अ, इंटू, यहाँ पे सबको जैसे है एज it is लिख देते हैं, न्यूटन मीटर में ही रख देते हैं, तो ये है 4500 न्यूटन पर मीटर, और ये हो जाएगा 200 into ten to the power three newton per metre square. और आई का वैल्यू है, आई एक्स एक्स का वैल्यू है वो 5 गुने दस का पावर सात, एम एम का पावर 4 दिया हुआ है। तो हम लोग को पता है कि एक मिली एक मीटर में 1000 मिलीमीटर होता है, और दोनों तरफ पावर 4 कर दो, इधर भी पावर 4 और इधर भी पावर 4 कर दो, तो 1 मीटर का पावर 4 यानी टेन टू द पावर कितना हो जाएगा 12 एम एम का पावर 4। तो यहाँ से आप लिख सकते हो ten to the power minus twelve metre का power 4 equal to M one M M का पावर 4। तो यहाँ से एम एम का पावर 4 है, यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग कितना 5 गुने ten to the power seven, और यहाँ पे रिप्लेस कर रहे हैं, ये जो मिलीमीटर का पावर 4 है ये मिलीमीटर का पावर 4 में रखेंगे तो ten to the power minus बारह मीटर का पावर 4 हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से मिल जाएगा five into ten to the power minus five, ten to the power minus five metre का पावर, अ, 4, ठीक है, ऐसा आ जाएगा। देखो बाबू यहाँ पे फिक्स्ड एंड मोमेंट होगा, क्या बोल रहे हैं, fixed end, fixed end moment या फिक्स्ड एंड सपोर्ट मोमेंट। जो सपोर्ट फिक्स्ड एंड सपोर्ट होगा वो एक मोमेंट लगाएगा, वो क्या है, वो है एम ए और एम बी। यहाँ पे आप लोग लिखोगे M A equal to M B और दोनों का जो मैग्नीट्यूड होगा वो W L square by twelve होगा, ठीक है। यहाँ पे मोमेंट एम ए और एम बी का मोमेंट आएगा वो W L square by twelve आएगा, और इसका आप वैल्यू निकाल लो कितना आएगा, तो सर डब्ल्यू का वैल्यू कितना है, तो four five double zero, L का वैल्यू कितना है sir eight, W L square by twelve, और एल का square W L square by twelve आ गया मोमेंट, ठीक है। और दोनों का जो नेचर होगा, ये नेचर यहाँ पे हम बता दिए हैं, यहाँ पे एक होगा निगेटिव, उधर वाला जो होगा वो, आ, वो भी निगेटिव होगा, दोनों का वैल्यू निगेटिव होगा। देखो यहाँ पे जब सेक्शन कंसीडर करोगे तो एंटी क्लॉकवाइज निगेटिव और सेक्शन के उधर क्लॉकवाइज निगेटिव, यानी दोनों जो मोमेंट क्रिएट करेगा वो कैसा मोमेंट होगा सर, निगेटिव मोमेंट होगा, हॉगिंग क्रिएट करेगा, हॉगिंग ही आएगा ना इस मोमेंट के कारण, ठीक है, इसलिए निगेटिव लिखे हैं। फिक्स्ड एंड, uh, सपोर्ट मोमेंट, उसके बाद देखना, uh, यहाँ पे है सिंपली सपोर्टेड मोमेंट या फ्री मोमेंट लिख सकते हो, फ्री मोमेंट।
मोमेंट, फ्री मोमेंट हो जाएगा, वो हो जाएगा कितना sir, W L square by eight, W L square by eight जो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे डब्ल्यू एल स्क्वायर एट हो गया four five double zero, L square का मतलब, अ, एट का स्क्वायर बाई एट। अब यहाँ पे आप कैलकुलेटर की मदद से कैलकुलेट करके सारा वैल्यू निकाल लो, उसके बाद हम लोग इसको सुपर इम्पोज करेंगे, तब जाके आप चीज़ों को समझते जाना, ठीक है। देखना ये कैसे निकलता है, वैल्यू कैसे आएगा। यहाँ पे वैल्यू निकाल लो और इसका वैल्यू निकाल लो, आ, न्यूटन मीटर में आएगा। जो भी वैल्यू आएगा वो किसमें आएगा सर, न्यूटन मीटर में आएगा, क्योंकि हम लोग सब वैल्यू न्यूटन मीटर में रखें। अगर सारा वैल्यू किलो न्यूटन में रखते तो किलो न्यूटन वाला आंसर आता। तो हम कैलकुलेटर की मदद से कैलकुलेट करके लिख देते हैं, उसके बाद सुपर इंपोज करके आगे बता रहे हैं। चलो इतना आप पहले पॉज करके नोट करो, क्वेश्चन नोट करो, सॉल्यूशन नोट करो, इरेज करके आगे बता रहे हैं। देखो यहाँ पे हम कैलकुलेट करके वैल्यू लिख दिए कैलकुलेटर की मदद से। आप इस वैल्यू को किलो न्यूटन के टर्म में भी लिख सकते हो, टू फोर किलो न्यूटन मीटर, और इस वैल्यू को आप लिख सकते हो three six thirty six kilo newton metre, ऐसे भी लिख सकते हो। लेकिन देखो यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट नहीं होता है, यहाँ पे जाके आपको कहीं पे भी फिक्स्ड मोमेंट, मतलब यहाँ से नहीं निकलेगा। अभी आपको कुछ और यहाँ पे करना है, हम इरेज करके आगे बता रहे हैं, ठीक है। इरेज करते हैं बाबू, इरेज करके जो भी टर्म यहाँ पे हम लोग को इंपॉर्टेंट है वो हम लिखते जाते हैं, ठीक है। आप अच्छे से समझना, try to understand everything carefully. Erase कर दिए, ठीक है। अब इरेज कर दिए, अब यहां से देखो हम क्या करेंगे, इसको और इसको सुपर इंपोज करेंगे। तो आप सु-, सुपर इंपोज करके ना यहाँ पे बनाना, लेकिन मेरे पास जगह नहीं है तो इसलिए हम यहाँ पे बना रहे हैं। आप उसी के जस्ट नीचे सुपर इंपोज करके बनाओगे तो एक तो मोमेंट आ गया हम लोग का पैराबोलिक, ठीक है। पैराबोलिक है वो W L square by eight है, W L square by eight है, जिसका वैल्यू आ रहा है thirty six kilo newton metre. तो यहाँ पे ये जो वैल्यू आ रहा है thirty six kilo newton metre वाला आ रहा है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको 24 किलो न्यूटन मीटर का दिख रहा है, वो निगेटिव मोमेंट है। तो यहाँ पे आप निगेटिव मोमेंट बनाओगे सु-, अ, सुपर इंपोज करने के बाद, इसको यहाँ से कर दो ऐसे, और ये 24 होगा वो कुछ ऐसा हो जाएगा। ये जो मोमेंट होगा ये 24 किलो न्यूटन मीटर बचा है। अच्छे से समझो क्या बोल रहा है। ये जो डायग्राम है ना, ये हाइट जो रिप्रेजेंट कर रहा है ना बाबू, ये हाइट जो है ये रिप्रेजेंट कर रहा है 24 को, 24 को रिप्रेजेंट कर रहा है। और यहां से ये जो हाइट है ना, ये हाइट रिप्रेजेंट कर रहा है 36 को, ठीक है। यहां से लेकर ये जो हाइट है यही 36 है। तो बीच में मोमेंट कितना बचा, बीच में जो छोटू अगर मोमेंट आप देखोगे तो यही मोमेंट बच रहा है ना, ये वाला मोमेंट बच रहा है, बाकी तो जीरो हो गया है। इधर का इधर निगेटिव है, अगर हम लोग लिखे तो ये निगेटिव है, यहाँ पे, यहाँ पे निगेटिव है, यहाँ पे पॉजिटिव है सर, और ये निगेटिव है, और बीच में जो जगह है वो पॉजिटिव निगेटिव ओवरलैप होके जीरो हो गया है। यहाँ पे मोमेंट क्या है, जीरो है, ये वाला पार्ट है ही नहीं। मोमेंट जो बचा है आपको यही वाला मोमेंट बचा है, यही वाला मोमेंट बचा हुआ है, बाकी पॉजिटिव निगेटिव होके जा चुका है, खत्म हो गया है, ठीक है।
देखो यहाँ पे जो मोमेंट आएगा, मोमेंट एट ए, ए के पास आपको कितना मोमेंट दिख रहा है 24, ठीक है। मिड पे आपको कितना मोमेंट दिख रहा है सर, ये जो हाइट है, अगर हम आपसे हाइट पूछते हैं तो ये जो हाइट बचेगा ये 36 माइनस 24 होगा यानी 12। ये जो हाइट बच रहा है ना ये 12 किलो न्यूटन मीटर है, ये जो हाइट है इतना 12 किलो न्यूटन मीटर है। तो मैक्सिमम मोमेंट आपको कहां पे मिला, तो सर मैक्सिमम मोमेंट मिला है वो सपोर्ट पे मिला है। जैसे जैसे मोमेंट आगे की तरफ देखेंगे जीरो, यहां पे मोमेंट मिला है, ये कहलाएगा पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर, ये कहलाएगा पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर, दो पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर मिलेगा, ठीक है। अब यहां पे देखो जो मैक्सिमम, अ, मोमेंट होगा, मैक्सिमम, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट, उसका वैल्यू होगा 24 किलो न्यूटन मीटर, और ये कहां पे होगा, सपोर्ट ए और बी पे आपको मिलेगा, ठीक है, सपोर्ट ए और बी पे मिलेगा। और लिख लेना at support, at support A and B, A and B. Negative positive के बारे में बात ही नहीं किया है। अगर हम लोग पॉजिटिव मोमेंट देखते हैं तो यहां पे ये तो मिल गया। अब मिड सेक्शन पे जो मोमेंट होगा, moment, moment, moment at mid section, mid section या मिड पोर्शन बोल रहे हैं, मिड सेक्शन होगा, ये मात्र आपका 12 बचेगा, 12 किलो न्यूटन पर मीटर, ठीक है, किलो न्यूटन पर मीटर। तो एक क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज है, वो निगेटिव पॉजिटिव जो है वो डायरेक्शन को आपको बताता है, लेकिन मोमेंट मैक्सिमम कहां पे होगा, तो आप आंसर ये लिखोगे, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट होगा वो 24 किलो न्यूटन मीटर होगा, और ये कहां पे आएगा, तो सपोर्ट पे आएगा, सपोर्ट पे 24। जैसे जैसे आप देखोगे मोमेंट घटते जा रहा है, यहां पे मोमेंट जीरो मिला है और यहां पे मोमेंट जीरो मिला है, तो ये हो गया पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर, जहां पे मोमेंट निगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है, यहां पॉजिटिव से निगेटिव हो रहा है। तो ये हो गया आपका एक आंसर। इतना है बाबू, ये छोटा सा 6 मार्क्स का क्वेश्चन इतना छोटा इतना आसान नहीं होता है, ठीक है। तो आपको you have to put these things. अब इसके बाद हम लोग निकालते हैं डिफ्लेक्शन। आप इतना पॉज करके नोट करो, इरेज करके आगे बता रहे हैं, निकालते हैं हम लोग डिफ्लेक्शन। मोमेंट वाला सब सबको समझ में आ गया होगा कि मैक्सिमम मोमेंट कितना होगा और कहां पे मोमेंट होने, मतलब मिड सेक्शन पे कितना मोमेंट आने जा रहा है। चलो अब ये समझते हैं कि इसका डिफ्लेक्शन होगा वो किस पैटर्न में होगा। देखो इसका जो डिफ्लेक्शन होगा, अ, Fixed Beam का कुछ ऐसा आएगा, मिड पे आपको मैक्सिमम डिफ्लेक्शन मिलेगा, बाई मैक्स मिलेगा, बाई मैक्स मिलेगा। और याद करना हम बताए थे कि बाई मैक्स का जो वैल्यू है वो बाई मैक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा सर, तो डब्ल्यू एल का पावर 4, अच्छा five by three eighty four नहीं, five by three eighty four simply supported के लिए था सर, वो 5 गुना ज्यादा उसमें डिफ्लेक्शन होता है, और ये होगा डब्ल्यू एल का power four by three eighty four E I, ठीक है। देखो डब्ल्यू का वैल्यू हम लोग को दिया हुआ है, डब्ल्यू का वैल्यू कितना है सर, तो four five, uh, double zero newton per metre, ठीक है। एल का वैल्यू दिया हुआ है सर 8 मीटर, ई और आई का वैल्यू जो क्वेश्चन में दिया हुआ है एज it is हम लोग निकाल कर लिख दिए, ठीक है। अब यहां से हम लोग बाईमैक्स निकालेंगे तो बाईमैक्स जो डिफ्लेक्शन होगा वो हो जाएगा डब्ल्यू यानी four five double zero into eight का power four by three eighty four into E का वैल्यू कितना है sir, two into ten to the power five और आई का वैल्यू कितना है? Five into ten to the power minus five, ठीक है, ऐसा कुछ वैल्यू है। यहाँ तक समझ में आया। सारा जो वैल्यू है वो किसमें है? तो सर न्यूटन में है और मीटर में है, तो डिफ्लेक्शन का जो यूनिट होगा वो मीटर में आएगा। सारा कुछ आप जब कैलकुलेट करोगे तो आपको आ जाएगा मीटर में। नहीं है हो रहा है तो यहाँ पे देख लो, इसका वैल्यू है वो न्यूटन में आ जाएगा, न्यूटन पर मीटर में आएगा। इसका वैल्यू कितना हो जाएगा? मीटर का पावर फोर हो जाएगा, ठीक है। ये 384 एज it is. ई का वैल्यू है वो कितना है सर? न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में आएगा, और आई का वैल्यू है वो मीटर के पावर फोर में आएगा। तो देखो यहाँ पे मीटर का पावर फोर, मीटर का power four cancel out, newton cancel out, newton cancel out, metre का स्क्वायर ऊपर चला जाएगा और ये मीटर है वो नीचे आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ से वैल्यू आ जाएगा मीटर, यानी ये जो वैल्यू आने वाला है वो मीटर में ही आएगा। डिजिट लिखकर ज़्यादा कुछ मत करना, एसआई यूनिट में जैसे होगा वही लिखना। एसआई यूनिट सब हम लोग न्यूटन मीटर में रखें तो डिफ्लेक्शन भी मीटर में आएगा। अब यहाँ पे आप कैलकुलेटर की मदद से कैलकुलेट करके देखो वैल्यू कितना आ रहा है, four five double zero into eight का power four by three eighty four by three eighty four by ten, क्योंकि ये दोनों तो कैंसिल आउट हो होने जा रहा है। तो यहाँ से डिफ्लेक्शन का वैल्यू आ रहा है बाबू, ये कितना आ रहा है? Four eight double zero metre, ठीक है, four eight double zero metre. Is it possible कभी सर इतना डिफ्लेक्शन हो सकता है क्या? ये डाउनवर्ड डिफ्लेक्शन होगा तो आप यहाँ पे नेगेटिव साइन वगैरह लगाकर लिख सकते हो। सर मैक्सिमम डिफ्लेक्शन पॉसिबल है कभी four eight double zero metre, इतना डिफ्लेक्शन कभी हो सकता है? आठ मीटर का है उससे, तो ये गलत है, यानी कहीं ना कहीं डेटा है वो हम लोग का गलत दिया हुआ है। अगर आप केयरफुली ऑब्जर्व करो तो ई का वैल्यू है वो कितना दिया हुआ है, two into ten to the power five newton per metre. Question में जैसे लिखा हुआ है आप एज it is बनाना, ठीक है, जैसे लिखा हुआ है क्वेश्चन में एज it is बनाना। अगर गलत आंसर आ रहा है तो वही आप करके बढ़ो आगे, ठीक है, यहीं पे आंसर मार के आप चलोगे। लेकिन यहाँ पे देखो ई का वैल्यू अगर हम लोग केयरफुली ऑब्जर्व करें तो याद करना ई का वैल्यू स्टील के लिए होता है two into ten to the power five M P A mega pascal, या आप लिख सकते हो two into ten to the power five newton per M M square. यानी ये जो वैल्यू न्यूटन पर मीटर स्क्वायर दिया है एक्चुअली में न्यूटन पर एम एम स्क्वायर होना चाहिए, यानी ई का करेक्ट वैल्यू होना चाहिए two into ten to the power five newton per M M का स्क्वायर होना चाहिए। आया समझ में? अब ये वैल्यू आप लिखो, ये वैल्यू गलत है, ठीक है, ये वैल्यू जो दिया हुआ है गलत है। अगर ये आपको एग्जाम में क्या करना है, एकदम अच्छे से हम बोल रहे हैं, एकदम केयरफुली ऑब्जर्व करो, नोट कर लो कि एग्जाम में अगर गलत डेटा रहेगा तो गलत डेटा पे आंसर बनाओगे और वही मार के चले आओगे। कभी भी खुद से करेक्ट करके आंसर मत निकालना, don't try to over smart. ये फोर एट डबल जीरो मीटर आया, यही बना के आओगे घर पे, ठीक है, जो डेटा है उतना ही डेटा से आना। अब यहाँ पे देखो हम करेक्ट देख रहे हैं, मान लो कि मिस्टेक तो कभी-कभी होगा, एक दो क्वेश्चन ऐसा होता है दो तीन चार पांच साल में कि थोड़ा बहुत गलत देगा वैल्यू। तो यहां से जब हम लोग बाई मैक्स करेक्ट निकालेंगे तो देखना बाई मैक्स का जो वैल्यू होगा एक्चुअली में होगा four five double zero, four five double zero यानी कितना डब्ल्यू एल का पावर, आ, फोर यानी एट का power four by three eighty four by three eighty four गुने ई का वैल्यू कितना है सर, तो दो गुने दस का पावर पांच और न्यूटन पर एम एम, ये एम एम का स्क्वायर है ना छोटू, इसको आप कन्वर्ट कर लो, अ, मीटर के फॉर्म में। तो देखना एक मीटर जो होता है वो एक हजार मिलीमीटर के बराबर होता है, तो बोथ साइड स्क्वायर कर दो, बोथ साइड स्क्वायर कर दो तो एक मीटर स्क्वायर हो गया ten to the power six M M का पावर फोर। तो यहां से एक एम एम का स्क्वायर के बराबर हो जाएगा ten to the power minus six metre का स्क्वायर, एक एम एम का स्क्वायर यानी ten to the power minus six. तो आप इसको ऐसे लिखो दो गुने दस का पावर पांच न्यूटन और ये हो जाएगा ten to the power minus six metre का स्क्वायर। मीटर के स्क्वायर के जगह पे, सॉरी एम एम के स्क्वायर के जगह पे मीटर का स्क्वायर है वो वैल्यू पुट कर दिए। एम एम के स्क्वायर के जगह पे मीटर का वैल्यू है वो मिलीमीटर के जगह पे मीटर पुट कर दिए। तो यहां से देखना ई का जो वैल्यू आएगा, यहां पे हम लिख देते हैं ई का वैल्यू होगा दो गुने दस का पावर पांच और छह ग्यारह newton, newton per metre square हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा। ई का वैल्यू दो गुने दस का पावर ग्यारह होगा, दस का पावर ग्यारह होगा, छह ऊपर जाएगा पॉजिटिव में हो जाएगा, नीचे निगेटिव ऊपर जाएगा पॉजिटिव में हो जाएगा। तो यहां पे आप जो वैल्यू लिखोगे ई का दो गुने दस का पावर ग्यारह और गुने दस का पावर माइनस चार, दस का पावर माइनस चार या माइनस पांच होगा, माइनस पांच, ठीक है, करेक्ट कर लेना, ये हम माइनस पांच पे ही किए थे क्योंकि ये दोनों कैंसिल आउट हो गया था, यह माइनस पांच होगा, ठीक है, माइनस फाइव होगा, ठीक है। यहाँ पे आप करेक्ट कर लेना, five into ten to the power minus five, I का वैल्यू है five into ten to the power minus five, यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है, five into ten to the power minus five, यहाँ पे लिख देते हैं ten to the power minus five, चलो माइनस फाइव। अब यहाँ पे हम लोग कैलकुलेशन करते हैं तो फोर एट डबल जीरो जो आया था, ठीक है, फोर एट डबल जीरो, देखो यहाँ पे लिख देते हैं फोर एट डबल जीरो जो वैल्यू आया था by ten to the power six, ये आ रहा four point eight into ten to the power minus three. आप लोग देखना इतना आ रहा है क्या, four point eight into ten to the power minus three metre ये वैल्यू आएगा। करेक्ट आंसर हम निकाल रहे हैं जब ई का वैल्यू करेक्ट रख रहे हैं तो, नहीं तो यहीं पे आप आंसर मार के आगे बढ़ोगे। करेक्ट वैल्यू होगा वो हो जाएगा four point eight into ten to the power minus three metre, और इसको हम लोग बाई मैक्स को लिख सकते हैं फोर पॉइंट एट, मिलीमीटर, फोर पॉइंट eight millimetre, ठीक है, ये हो जाएगा यहाँ पे डिफ्लेक्शन फोर पॉइंट एट मिलीमीटर, ठीक है। तो आप इसको पॉज करके नोट कर लो, तो ये आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर है। आपको ऐसे निकालना चाहिए, ऐसा होना चाहिए अगर ई का वैल्यू करेक्ट रहता। लेकिन अगर आपको एग्जाम में आएगा तो आप यही वैल्यू लिख कर आओगे, जो गलत वैल्यू है वही आप लिख कर आओगे। ये कभी four eight double zero metre हो ही नहीं सकता है, ठीक है। क्यों ऐसा आया है? तो ये हम लोग का ई का वैल्यू गलत लिखा हुआ है, होना चाहिए था यहाँ पे न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। क्या होना चाहिए था? न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो यही छोटा छोटा चीज है जो आपको सीखना है कि how to solve the numericals. आप हर चीज को याद रखोगे, कोशिश करोगे अपने तरीके से सॉल्व करने का। आज का लेक्चर यहीं पे रखते हैं। अगले लेक्चर में हम लोग, अ, विंड एनालिसिस वाला एक क्वेश्चन करेंगे, यानी विंड फोर्स पे, अ, सिग्मा मैक्स सिग्मा मिनिमम निकालेंगे।